जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों सबसे पहले आपको congratulation, OROP 2 pension tables हमारे सामने आ गई है और आपने अपनी pension भी देख ली होगी। दोस्तों इस पे कुछ Confusion है पेंशनर्स के, तो वो मैं दूर करना चाहूंगा आप लोगों के। सबसे पहला है दोस्तों Arrear को लेके। दोस्तों जो आपको Arrear मिलेगा वो 4 इंस्टॉलमेंट में मिलेगा। बाकी जो लिबरलाइज फैमिली पेंशनर है, गैलेंट्री अवार्ड पेंशनर्स हैं, फैमिली पेंशनर्स हैं, उनको वन टाइम पे Arrear मिल जाएगा। तो दोस्तों जो आपकी पहली किश्त है वो आपको मार्च से पहले या मार्च तक देखने को मिल जाएगी। बाकी जो आपकी दूसरी किश्त है वो जुलाई से दिसंबर के बीच में आपको मिल जाएगी। बाकी दो किस्तें जो और हैं वो अगले साल तक आपको देखने को मिलेगी, यानी 4 इंस्टॉलमेंट में आपको Arrear मिलेगा। दोस्तों एक बात यहाँ पे क्लियर हो गई। दूसरी दोस्तों बात मैं क्लियर करूंगा जेसीओस के लिए। कई जेसीओस बोल रहे थे कि सर हमारी pension तो बढ़ी नहीं है, तो क्या जो हमें मिल रही है वो कम हो जाएगी क्योंकि OROP 2 में कम pension है हमारी। दोस्तों ऐसा नहीं होगा, जो जेसीओस की pension पहले ही मिल रही है वो ही मिलती रहेगी, उनकी कम नहीं होगी pension. हाँ, जो ओआरस हैं जिनकी pension बढ़ी है उनको बढ़ी हुई pension मिलेगी। दोस्तों जेसीओस की pension कम नहीं होगी, जो उन्हें मिल रही है पहले वो ही मिलती रहेगी, क्योंकि उनकी pension की बढ़ोतरी OROP 2 में नहीं हुई है, इसलिए उनकी कम नहीं होगी, वो ही मिलती रहेगी जो उन्हें मिल रही है। तो दोस्तों दूसरी बात यहाँ पे क्लियर हो गई। अब दोस्तों बात आती है पीएमआर रिटायरी की, यानी जो प्री मैच्योर रिटायर आए हैं। दोस्तों जैसा आपने पीआईबी की रिपोर्ट देखी थी, 4 जनवरी का लेटर देखा, डीईएसडब्ल्यू डिपार्टमेंट ने निकाला था, उसमें लिखा हुआ था कि जो प्री मैच्योर रिटायरी हैं, जो 1/7/14 को या फिर 1/7/14 के बाद आए हैं, उन्हें OROP 2 का लाभ नहीं मिलेगा। दोस्तों बिल्कुल OROP 2 pension tables जो आई हैं उसमें जो लेटर है उसमें भी साफ यही लिखा हुआ है कि जो 1/7/14 के बाद या फिर 1/7/14 को जो भी प्री मैच्योर आए हैं उनको OROP 2 का बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो दोस्तों एक ये बहुत ही दुखद बात है। एक और चीज दोस्तों मैं आपको क्लियर करना चाहूंगा, 30 जून 2019 तक आए सभी पेंशनर्स को, सभी फैमिली पेंशनर्स को OROP 2 का बेनिफिट मिलेगा, जो भी 30 जून 2019 तक आए हैं। बाकी दोस्तों आप जेसीओज हो, आपने अपनी pension देख ली होगी, कुछ भी बढ़ोतरी नहीं है। और बाकी दोस्तों OROP 3 में ये रैंक्स ऑलरेडी बाहर हो जाएंगे, कुछ भी नहीं मिलने वाला इन्हें OROP 3 में। दोस्तों एक ये फैक्ट है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, एवरेज से कुछ नहीं दोस्तों बढ़ोतरी होगी, एवरेज से कुछ नहीं मैक्सिमम बढ़ने वाला आप लोगों का, आपने OROP 2 में देख ही लिया है। जेसीओस की आपको पता है क्यों कम हुई pension? वो इसलिए क्योंकि 2018 में जो भी जेसीओस आए, नायब सूबेदार, सूबेदार, सूबेदार मेजर, एचसीओ जो आए, ऑनरी लेफ्टिनेंट, ऑनरी कैप्टन, दोस्तों इनकी ऑलरेडी कम pension है 7cpc में। तो दोस्तों जब इनकी कम pension है तो इसका एवरेज भी तो कम ही आएगा।
जितने भी जेसीओ रैंक हैं, जितने भी एससीओ रैंक हैं, ऑनरी कैप्टन तक, दोस्तों इन्होंने 2018 में मिनिमम मैक्सिमम निकाला। मिनिमम और मैक्सिमम निकालने के बाद भी कुछ भी pension नहीं बढ़ी यहाँ पे, क्योंकि ऑलरेडी जो Ppo है उसमें उनकी कम pension है, कम बेसिक पे है, जिसकी वजह से जो एवरेज के अनुसार pension भी निकाले तो दोस्तों वो भी कमी बनती है। इस वजह से इनको कोई बढ़ोतरी का फायदा नहीं मिला। और दोस्तों OROP 3 में इन रैंक्स को कुछ भी नहीं मिलने वाला, कुछ भी नहीं। जिस तरीके से OROP 2 में नहीं मिला, इसी तरीके से OROP 3 में कुछ भी नहीं मिलेगा दोस्तों, जब तक एवरेज रहेगा। एवरेज से मिनिमम बढ़ोतरी होगी, जैसे ओ आर्स की 2500, 2000, 1700, 1800, 1900 और जेसीओस रैंक की तो 500 रुपये, 600 रुपये, बाकी जो सूबेदार, सूबेदार मेजर रैंक है उनकी कुछ भी बढ़ोतरी नहीं है। दोस्तों आपने एक और चीज नोटिस करी होगी, पीआईबी की जो टेबल्स थी उसमें बिल्कुल अलग Pension Table थी और जो अभी निकाली OROP 2 की फुल Pension Table वो बिल्कुल अलग है। तो दोस्तों आपको लगता है कि पीआईबी की रिपोर्ट करनी चाहिए, इस पर कोर्ट केस करना चाहिए? क्योंकि दोस्तों जो पीआईबी की रिपोर्ट निकाली उसके अनुसार हमने माना कि इसी के अनुसार हमारी OROP 2 Pension Table आएगी, लेकिन दोस्तों इससे बिल्कुल अलग पीआईबी की रिपोर्ट में सूबेदार मेजर की इतनी बढ़ा रखी थी pension, तीन हजार, पैंतीस सौ, तीन हजार कुछ बढ़ा रखी थी। और दोस्तों आपने इसमें देखा OROP 2 Pension Table में, इसमें बिल्कुल भी कुछ नहीं है बढ़ोतरी। नायब सूबेदार का देख लीजिए दोस्तों, पीआईबी की रिपोर्ट में कितनी बढ़ाई थी, और इसमें देखिए दोस्तों OROP 2 Pension Table में जो भी आई है इसमें कितनी है। कोई भी फायदा नहीं है जेसीओस को और एससीओस को। तो दोस्तों आपने यहाँ पे देखा किस तरीके से डाउन ग्रेडेशन हुआ है जेसीओस का, एससीओस का, जिनकी कोई भी बढ़ोतरी नहीं हुई। एक नायब सूबेदार की देख लीजिए दोस्तों, 500, 600, 700 रुपए की बढ़ोतरी सिर्फ, बाकी सूबेदार रैंक की कुछ भी नहीं, सूबेदार मेजर रैंक की कुछ भी नहीं, ऑनरी लेफ्टिनेंट की कुछ नहीं, ऑनरी कैप्टन की कुछ नहीं। दोस्तों इसका मेन कारण है 2018 में जो Ppo है इन जेसीओस के, एससीओस के, इनकी कम pension बनी है। कम pension बनने की वजह से इनका एवरेज भी कम बना है, जिसकी वजह से हमें ये रिजल्ट देखने को मिला है OROP 2 Pension Tables। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी। I hope आपके Confusion दूर हो गए होंगे। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट है जो मैंने आपको समझाए। Video आपको अच्छा लगता है Video को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.